नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ lava x2 के फ़ोन में या फिर एक्स सीरीज़ के किसी भी फ़ोन में आप यहाँ पे notification की सेटिंग kaise कर सकते हैं, notification kaise बंद करना है, stop करना है, तो फुल सेटिंग यहाँ पे आपको बताने वाली हूँ। तो आप चले जाएंगे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे ऐप एंड नोटिफिकेशंस पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे इस टाइप से ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे ना ये जो notification का ऑप्शन है इस पे क्लिक कर लेंगे तो यहाँ notification से रिलेटेड सेटिंग ओपन हो जाएगी। Notification हिस्ट्री पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो भी नई notification है या फिर जो कल परसों की है वो भी आपको देखने को मिलेगी। और स्नूज़ वाली भी इसे ऑन करने से, क्योंकि जो स्नूज़ होता है ना कि जैसे कि आपका अलार्म एक बार बजता है, दो बार बजता है, जब आप खुद से नहीं बंद करते तो वो बंद नहीं होता। तो इसी टाइप का ये notification हिस्ट्री होता है। जब तक आप notification पढ़ नहीं लोगे, हटाओगे नहीं, तो ये हटेगा नहीं। बबल्स का ऑप्शन है तो आपको notification बबल बंद करना है तो बंद कर लेंगे, चालू करना है चालू कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे इस पर क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पे आपको जो भी notification रिसीव होते हैं वो एप्लीकेशंस हैं, आप इसको ऑफ कर लीजिएगा, ऑन कर लीजिएगा। बाकी अंदर से कोई सेटिंग करनी है तो आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। और क्रोम में आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे, देख सकते हैं क्रोम में काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो कोई सेटिंग अगर बंद है तो चालू कर सकते हैं। और notification ऑन लॉक स्क्रीन, तो यहाँ पे आप कन्वर्सेशन को हाइड कर सकते हैं। कई लोगों की बातचीत होती है, लॉक स्क्रीन पे शो हो जाती है किसी का मैसेज, तो यहाँ पे हाइड कर लीजिएगा। और इसके बाद यहाँ पे सेंसिटिव notification मैं बंद करके रखूँगी, एडवांस पे क्लिक करके इस पे क्लिक कर लूँगी। अगर आप यहाँ पे कोई साइलेंट notification है उसको आप हाइड करना चाहते हैं स्टेटस बार से भी, तो इसको आप ऑन कर लेंगे। और यहाँ पे स्नूजिंग आप ऑन कर सकते हैं। और एक्शन एंड रिप्लाई का ऑप्शन यहाँ से लगा सकते हैं। और notification डॉट यहाँ से आप हटा सकते हैं, लगा सकते हैं। और यहाँ पे default notification sound, notification sound यहाँ से चेंज कर लीजिएगा। डू नॉट डिस्टर्ब लगा सकते हैं अगर आपको किसी की डिस्टर्बेंस नहीं चाहिए तो। इतनी सेटिंग आप कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।